एक बार अगर घर में खटमल हो जाए, हमारी रातों की नींद हराम हो जाती है, क्योंकि बिस्तर पर लेटते ही ये खून चूसने के लिए बेड के किनारों और दरारों से निकलना शुरू कर देते हैं। आज की वीडियो में बताएंगे एक अचूक उपाय जिससे एक ही बार में खटमल को ख़त्म किया जा सकता है। तो जानते हैं कि आपको करना क्या है। सबसे पहले आपको एक मग पानी लेना है, उसमें डेटॉल ऐड करना है और फिर कोई भी डिटर्जेंट पाउडर जो भी आप यूज़ करते हैं उसको दो चम्मच डालकर अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद आप इसको क्या कीजिए, एक स्प्रे बोतल में डाल लीजिए और उसके बाद आपके जो भी बेड या चारपाई है सभी जगह स्प्रे कर देना है। बेड के जो किनारे हैं और वहाँ के आसपास कोई भी दरार है तो वहाँ पर भी उसे स्प्रे कर दीजिए। इससे सारे खटमल जो कि छिपे भी रहेंगे वो बाहर निकलकर मर जाएंगे। तो वहीं दूसरा उपाय है नीम की पत्तियों को आप क्या करें, अच्छी मात्रा में लेकर 10 से 15 मिनट तक उबालें। उसके बाद इस पानी को भी स्प्रे बोतल में भरकर घर के कोनों और दरारों में स्प्रे करें। इससे घर में छुपे हुए सारे खटमल मर जाएंगे। तीसरा जो तरीका है वो है मिट्टी का तेल। आप सभी के घर में मिट्टी का तेल तो आसानी से मिल जाएगा। उसको क्या करें, जहां पर भी खटमल दिखाई देते हैं वहां पर इसका छिड़काव करें। सारे खटमल आपके फर्नीचर से बाहर आ जाएंगे, जिसके बाद उसे आसानी से मारा जा सकता है। तो वही अगला तरीका है पुदीना। खटमल पुदीने की गंध को बिल्कुल भी सहन नहीं कर पाता है, तो कुछ पुदीने की पत्तियां को आप अपने बिस्तर के आसपास रख दें, इससे वो आपको रात में परेशान नहीं करेंगे। तो वहीं अगला तरीका है बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा भी एक घरेलू उपाय है जिसकी सहायता से आप खटमल जैसे कीड़ों से निजात पा सकते हैं। बेकिंग सोडा खटमल के अंदर से नमी निकाल देता है, जिससे खटमल कमज़ोर पड़ जाते हैं और आसानी से मर जाते हैं। और आखिरी तरीका भी बहुत ही बेहतरीन है, मेरा खुद का आजमाया हुआ है, तो इस तरीके को भी आप यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए आपको यूज़ करना है लाल मिर्च, अदरक और ओरिगेनो ऑयल। ठीक है, देखिए सबसे पहले इसमें करना क्या है। सबसे पहले अदरक को बारीक पीस लेना है, फिर लाल मिर्च और जो भी आपका पिसा हुआ अदरक है और ओरिगेनो तेल, इसको किसी बर्तन में डालकर उसे पानी में मिला जो है पानी में अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। फिर इसे थोड़ी देर गर्म करने के बाद ठंडा होने दीजिए। उसके बाद स्प्रे बोतल में डालकर पूरे घर में खटमल के स्थानों पर छिड़काव करें। इससे जो है आप खटमल से आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। तो आप इनमें से किसी भी तरीके का इस्तेमाल कर सकते हैं और जब आपका खटमल भाग जाए तो दोबारा से आपको आकर कमेंट में ज़रूर बताना है कि हाँ आपको जो है ये विधि कैसी लगी और उसका रिज़ल्ट कैसा आया।